नमस्कार दोस्तों, अगर आपको सोनी का सबसे बढ़िया Wireless Headphones लेना हो, चाहे आप इन ईयर वाला हेडफोन ले रहे हो या फिर ऑन ईयर वाला या फिर ओवर द एयर वाला, तो इस वीडियो को देखते रहिए। इस वीडियो में हम लोग आपको बताएंगे सबसे बढ़िया जो जो सोनी का Wireless Headphones आप ले सकते हो उसके बारे में बात करेंगे। तो वीडियो को करते हैं शुरू। तो शुरू करते हैं सबसे पहला जो सेगमेंट है सोनी का वायरलेस in-ear Headphones. तो पहला जो मॉडल है सोनी का WI-XB400। इसके बारे में बताते हैं आपको बैटरी लाइफ जो इसका है 15 आवर्स का आपको मिल जाता है। क्विक चार्ज हो जाता है सिर्फ 10 मिनट के लिए और 10 मिनट में चार्ज करने पर आप 60 मिनट तक का प्लेबैक आपको मिलता है। इनबिल्ट माइक आपको मिलता है हैंड्स फ्री कॉलिंग के लिए, जिसमें आपको एच डी वॉइस का सपोर्ट मिलता है और ये काफ़ी अल्ट्रा लाइट वेट है, सिर्फ 21 ग्राम का है। इसमें जो साउंड ड्राइवर आपको देखने को मिलता है 12 एम एम का ड्राइवर यूनिट मिल जाता है, जो कि आपको काफ़ी क्लियर साउंड क्वालिटी देता है। In-ear Headphones में जो दूसरा मॉडल आप ले सकते हो वो है सोनी का WI-C200। ये कुछ देखने में ऐसा है और इसमें आपको बैटरी लाइफ मिलता है 15 घंटे का। ये भी क्विक चार्ज हो जाता है सिर्फ 10 मिनट में और 60 मिनट तक का आपको प्लेबैक मिलता है। इनबिल्ट माइक भी इसमें भी आपको मिल जाता है with hands free calling with HD voice support. पर इसमें जो साउंड ड्राइवर है वो थोड़ा सा कम है, 9 एम एम का ड्राइवर यूनिट आपको मिलता है, जिसमें से आप जो है काफ़ी अच्छा साउंड क्वालिटी मिल जाता है। ये काफ़ी अल्ट्रा लाइट वेट भी है और इसका जो वेट है वो 15 ग्राम का है। तो अगर मैं इन दोनों की प्राइसेस को बताऊं तो सोनी का जो WI-XB400 है ये आपको मिलता है 2800 रुपये में और सोनी का जो WI-C200 है ये आपको मिलता है सिर्फ 1500 रुपये यानी 1500 रुपीज़ में। तो लगभग दोनों में जो है आपको 1300 रुपीज़ का फ़र्क है। पर इस दोनों में जो आपको सबसे अच्छा अगर मैं बात करूँ तो साउंड क्वालिटी जो है आपको WI-XB400 में मिलेगा, क्योंकि ड्राइवर यूनिट आपको ज़्यादा मिलता है यहाँ पे। वहीं पे अगर आपको थोड़ा सा अल्ट्रा लाइट वेट में लेना है तो आप जो है सोनी का WI-C200 ले सकते हो, सिर्फ 15 ग्राम की वेट है, काफ़ी बहुत ही हैंडी और पोर्टेबल है। तो आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे बात करते हैं सोनी का वायरलेस in-ear Headphones अगर आप लेना चाहते हो विथ बास इफेक्ट, तो यहाँ पे आपको ये जो मॉडल मैं आपको दिखाना चाहूंगा सोनी का WI-SP510 wireless sports extra bass वाला हेडफोन। तो इसमें जो है आपको IPX5 rating मिल जाता है, तो कंप्लीटली ये जो है स्प्लैश प्रूफ है, स्वेट प्रूफ है और ये वॉशेबल भी है। तो अप टू 15 आवर्स का बैटरी लाइफ आपको इसमें मिल जाता है और 10 मिनट में जो है आप क्विक चार्ज इसको भी कर सकते हो और एक घंटा प्लेबैक आप सुन सकते हो क्विक चार्ज करने के बाद। बिल्ट इन माइक इसमें भी आपको मिल जाता है with hands free calling with HD voice का सपोर्ट। तो ये भी अल्ट्रा लाइट वेट है, सिर्फ 30 ग्राम इसका वेट है और साउंड ड्राइवर्स आपको इसमें 12 एम एम का मिल जाता है, जो आपको अच्छा साउंड क्वालिटी देता है। और सबसे खास बात इसमें आपको एक्स्ट्रा बास इफेक्ट देखने को मिलता है। तो इस मॉडल का जो प्राइस है आपको मिलेगा 4000 रुपीज यानी 4000 रुपए में। तो अगर आपको in-ear Headphones लेना है तो अगर आपको नॉर्मल सा बेसिक वाला लेना है पहला दो आप ले सकते हो। अगर आपको थोड़ा बास इफेक्ट चाहिए तो आप इस मॉडल को ले सकते हो।
आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे अगर आपको ऑन एयर हेडफोन लेना है तो सोनी का W H C H five hundred ten on ear headphone मैं आपको सजेस्ट करूंगा। इसमें आपको 35 आवर्स का प्लेबैक टाइम मिल जाता है, 30 एम एम का ड्राइवर यूनिट मिल जाता है जो कि बहुत ही डायनामिक साउंड आपको प्रोवाइड करता है। इजी हैंड फ्री कॉलिंग आपको मिलता है, वॉइस असिस्टेंट कमांड्स भी देखने को मिल जाता है माइक्रोफोन के साथ। इसमें जो एक डीमेरिट मुझे लगा, इसमें आपको ऑक्सीजन पोर्ट नहीं मिलता है। अगर आपके बैटरी खत्म हो जाता है तो आपको दोबारा इसको चार्ज करना पड़ेगा। आप ऑक्सीजन पोर्ट से जो है आप इसको वायर्ड कनेक्शन नहीं बना सकते हो। तो इसका जो प्राइस है आपको मिल जाता है इस मॉडल का तीन हज़ार तीन सौ रुपये में। तो अगर आपको एक ऑन एयर वाला हेडफोन लेना है तो तीन हज़ार तीन सौ रुपये में आप इसको ले सकते हो। और इसका जो वेट है वो है 132 ग्राम, जो कि एक ऑन एयर हेडफोन होने के नाते काफ़ी कम है, काफ़ी लाइट वेट है। तो अगर आपको एक लाइट वेट वाला अच्छा साउंड देने वाला हेडफोन चाहिए और आपको ऑक्सीजन पोर्ट की भी ज़रूरत नहीं है तो आप ये जो है ले सकते हो। आगे बढ़ते हैं, अगर आपको ओवर ईयर हेडफोन लेना है तो सोनी का ये मॉडल मैं आपको सजेस्ट करूंगा W H C H seven hundred ten N. बहुत ही बढ़िया ये वाला ओवर ईयर हेडफोन है। बैटरी लाइफ आपको मिलता है थर्टी फाइव आवर्स का, तो इसमें जो है आप बहुत ही लंबे समय तक सुन सकते हो। दस मिनट में ये भी क्विक चार्ज हो जाता है एक घंटे की प्लेबैक के लिए। थर्टी एम एम का आपको ड्राइवर यूनिट मिल जाता है, तो आप बहुत ही डिटेल्स में जो है सॉन्ग्स म्यूजिक को सुन सकते हो। ये सपोर्ट करता है गूगल असिस्टेंट को, वॉइस एक्सेस के लिए, म्यूजिक इंफॉर्मेशन और कई सारे चीज़ के लिए आप गूगल असिस्टेंट को जो है इस्तेमाल कर सकते हो। और इसमें जो सबसे खास बात मुझे लगा, इसमें आपको ऑक्सीजन पोर्ट मिल जाता है। आप जो है इसको एज अ वायर्ड हेडफोन भी इस्तेमाल कर सकते हो ऑक्सीजन पोर्ट में जो है वायर लगा के, अगर आपका बैटरी ख़त्म हो जाता है तो। तो इसका जो प्राइस है आपको मिल जाता है सात हज़ार रुपये में। तो अगर आपको ऑक्सीजन पोर्ट का रिक्वायरमेंट है, आप ये वाला मॉडल जो है सोनी का C H seven hundred ten N over the ear headphones आप ले सकते हो। तो इन सभी का जो Best Buy Links है इन हेडफोन्स का, जितना भी मैं बता रहा हूँ सारा जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। आप वहाँ पे जाके इन सारे मॉडल्स को चेकआउट कर सकते हो और इनको खरीद भी सकते हो उस डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से। तो आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे सबसे प्रीमियम अगर आपको हेडफोन लेना है वायरलेस वाला सोनी की तरफ से, तो वो जो आता है सोनी का W H thousand X M three. तो इसमें आपको जो है एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन देखने को मिल जाता है और इसके मदद से आप जो है वर्चुअली साउंड प्रूफ एक्सपीरियंस आपको मिलता है। तो इसमें जो है पावरफुल 40 एम एम का ड्राइवर्स इस्तेमाल किया गया है और इसमें जो है लिक्विड क्रिस्टल पॉलीमर डायफ्राम्स दिया गया है जो कि हेडफोन्स को हेवी बीट्स को हैंडल करने में मदद करता है और आपको जो है बहुत ही अच्छा सुनाई देता है हेवी बीट्स को। तो इसमें जो है आपको इनबिल्ट अलेक्सा एनेबल्ड देखने को मिल जाता है और इसके मदद से आप वॉइस से जो है म्यूजिक को एक्सेस कर सकते हो। तो इसमें जो खासियत है ये आपके एम्बियंट साउंड को भी एडजस्ट कर पाता है और आपको बहुत ही अच्छा नॉइस कैंसिलेशन देता है। एक सिंगल चार्ज में ये अप टू थर्टी आवर्स की आपको प्लेबैक टाइम भी देता है और इसमें भी क्विक चार्ज एनेबल्ड है, तो दस मिनट में आप जो है पाँच घंटे तक का प्लेबैक टाइम आपको मिल जाता है सिर्फ 10 मिनट चार्ज करने पे ही। तो वेट की बात करूँ तो इसका वेट जो है 255 ग्राम्स का है। तो अगर आपको सबसे प्रीमियम वायरलेस सोनी का हेडफोन्स लेना है तो आप ये ले सकते हो। इसका जो प्राइस है आपको 18,000 यानी 18,000 रुपीज़ में मिल जाएगा। तो ये था सबसे बढ़िया सोनी की Wireless Headphones जो कि आप ले सकते हो। इन सभी का जो Best Buy Link है मैंने इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख रखा है, वहां पे जाके आप इन सारे Wireless Headphones को चेकआउट कर सकते हो, देख सकते हो और इनको खरीद भी सकते हो। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है इस वीडियो से रिलेटेड या फिर इन सोनी की Wireless Headphones से रिलेटेड तो नीचे कमेंट जरूर करना। तो हम लोग इस वीडियो को यहीं पे करते हैं खत्म।